बुद्धुवार का दिन है माग महा के शुकलबक्ष की पूणी माती थी है मागी पूर्णिमा का महापर्व इस दिन रहेगा मागी पूर्णिमा बड़ी पूर्णिमा मानी जाती है और इस दिन भगवान सित्रिणारायन का विशेश पूजन अर्चन करके ब्राम्वनों को भोजन भी करवाये जाता है तथा दान पुन्य इसनान दान के लिए और वरत के लिए भी यहाँ पुनिमा बड़ी मानी आती है अशलेशा नामक नक्षत्र होगा तथा करकर आशी में चंदरमा बिद्दिमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुक्सान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा वश्यक हो तो धनिया खा करके यात्रा औरंब कर सकते हैं हरा धनिया सूखा धनिया या फिर धने की डाल राहुकाल जोकी दो पहर बारा बजे से शुरू हो करके एक बच के तीस मिनिट तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब्या मंगलिक कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हलाकी राहुकाल का निर्णय आप अपने क्षित्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दी हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी कुम्ब राशी में वहीं चंद्रमा करक राशी में मंगल ग्रह धनु राशी में बुद्ध ग्रह मकर राशी में देव गुरु ब्रहसपती जोकी कुम्ब राशी में शुक्र ग्रह धनु राशी में, शनेदेव मकर राशी में, राहू वरशप तथा केतु वरष्चिक राशी में विराजित रहेंगे। इस देनिक ग्रह गोचर के नुसार वरशप करक कन्या वरश्चिक मकर एवं मीन ये छे राशियां सबसे दिख भागिशा लेने वाली है दिन इनके लिए सबसे लाप प्रसिद्ध होगा कारिक्षत्र में उन्नती तथा प्रगती के भी उत्तम अवसर इनको प्राप्त हो सकते हैं धनलाप के सांसाथ इनके घर परिवार में खुशियों का आगमन होगा शुब और मंगलिक कारिक्रम भी इनके यहां संपन होने का योग बन रहा है अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी भल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अन्तितक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय उचित ग्रहस्तिती आपका सकारात्मक रवया आपके लिए महत्वपूर्ण उपलब्धियां प्राप्त करवाएगा समय का भरपूर सद्वयोग करे रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ आपके संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य संबंदि महत्वपूर्ण योजना बनेगी धनलाब होगा नया काम आपका शुरू हो सकता है और उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में जाकर के यदि आप चावल का डान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशवरासी की राजनितिक तथा सामाजी कारियों के प्रती आपका रुजान बढ़ेगा और कुछ शुबह उसर भी आपको करिक्षितर में प्राप्त होंगे नय वाहन के खरिदने संबंदित योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया है तो पैसा वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान हो जाएगा विध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशक्ता है मित्रों के साथ घुमने पिरने तथा मन और अंजन में अपना समय व्यर्थ नस्ट न करना चाहिए इससे आपके महत्वपूर्ण काम अटक सकते हैं रुक सकते हैं और उपाई के रूप में यदि आप चने की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिंदगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नया पन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानसिक वा शारिरिक ठकाबट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रभाः अपने अंदर आप महसूस करेंगे आर्थिक विवस्था में सुधार होगा दिन आपका बहुत उत्तम साबित होगा और उपाई के रूप में भोजन में हरी सबजी का उप्योग करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्वपूर्ण तथा उच्पद आसीन व्यक्तियों के साथ आपकी मुलाकात होगी लंबी चर्चा होगी और जो चर्चा होगी आगे चल करके आपको ही फाइदा देगी और विरोधी आपके सामने परास्त हो जाएंगे कुछ महत्वपूर्ण शुरुवात हो सकती है तथा धनलाप के उत्तम आउसर आपको मिल सकते हैं उपाई के रूप में दूध का डान यदि आप मंदिर में करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई थाबित होगा आपका भगिशा ली अंग 5 होगा भगिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की घर के संबंदिक कुछ कार्य यूजना आपकी तयार होगी नया घर आप खरीच सकते हैं या नई प्रापर्टी आप खरीदने के बारे में वेचार विमर्ष करेंगे धार्मी कार्यों में आपकी विशेश रुची रहेगी परिवार के साथ अधिक्तम समय आपका व्यतीत होगा आर्थिक इसीती बहतर रखने के लिए बजट बना करके आपको चलना अवश्यक होगा और उपाई के रूप में यदि आप मसूर की डाल का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोट कचेरी के मामलों में आपको फाइडा होगा और मानसिक तनाव से आपको मुक्ति मिलेगी रिष्टेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी चतराई वा सूजबूच की तारीफ होगी लोग आपकी प्रसंसा करेंगे आपको मान तथा सम्मान भी प्राप्त होगा और उपाय के रूप में गाय को गुड़ खिलाना आपके लिए शुक्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुलाराशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आवाज अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबूज तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई मैंगलिक करिक्रम संपन होने की योजिना बनेगी तथा रिस्तेदारों की आबा जाही बनी रहेगी और उपाई के रूप में किसी भी ब्राम्भन को या साधू संत को गुड और तिल का डान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासे की धार्मिक कारियों में आपका विशेश रुजहान रहेगा तथा समाज में लोग आपको पसंद करेंगे आपका रुद्बा बने रहेगा और लक्ष के प्रती आप एकागर जित रहेंगे सफलता आपको वश्च ही प्राप्त होगी नया वाहन नई वस्तु खरिदने के विशे में आप विचार वेमर्श कर सकते हैं उपाई के रूप में नहाते समय अपने नहाने के पानी में तीर्थ जल, गंगा जल या कोई भी तीर्थ का जल डाल करके इस्तनान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंग छे होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की इस समय शारीरिक और मैंसिक सुकून पाने के लिए धार्मिक और अध्यात्मिक कारियों में आपका रुजान रहेगा इस्ताई संपत्ती भूमी भवन वाहन की खरीत फरोक्त की कोई योजना चल रही है तो उसमें गंभीरता पुर्वक विचार करें इस समय परिस्तियां आपके पक्ष में है किसी भी प्रकार का कोई यदि कागजी कारवाही आप करते हैं तो उसको ध्यान से पढ़कर के ही आपको हस्ताक्षर करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय कोई भी मीठी वस्तु खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की सहायता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करके आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी और अध्यनरत बच्चों को अपनी महनत के मरोवांचित परिडाम हासिल होगे जिसे उनका होसला और आत्मिश्वास और अधिक बढ़ने वाला है उपाय के रूप में यदि आप शंकर भगवान के मंदिर में काले तिल और गुड का दान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्वराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके अंडर भरपूर मनोबलव आत्म इश्वास पेदा करेंगे सामाजिक रूप से आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी लोग आपको पसंद करेंगे आपको नोकरी में नया आप काम नई जम्मेदारी मिलने का योग है पदो नती भी आपको प्राप्त हो सकती है आपको स्वभाव में सोम्यतावा आदर्श बना करके रखना बहुत आवश्यक होगा उपाय के रूप में किसी भी ब्राम्भन को यदि आप चावल और डाल याने खिचडी का डान करेंगे तो आपका डिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज दिन चरिया में परिवर्तन लाने के लिए अपनी रुची पूर्ण कारियों में आप समय व्यतीत करेंगे इससे आपको खुशिया प्राप्त होगी पारिवारिक माहुल सकारात्मक रहेगा ससुराल पक्षि से कोई खुशी भरा समाचार आपको प्राप्त होने वाला है उपाय के रूप में यदि आप हल्दी का टीका लगा करके घर से निकलेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी भल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लिजे आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धन्यवाद